दोस्तो माबाप को भगवान का दर्जा दिया जाता है मगर हम लोग कई बार अपने फर्ज से मूँ मोल लेते हैं और अपने माबाप को भूल जाते हैं उनके द्वारा हमारे लिए किये गए त्याक को भूल जाते हैं और जिसकी सजा हमें कभी न कभी जरूर मिलती है क्योंकि जो लोग माबाप को दुख पहुँचाते हैं वो कभी खुश नहीं रह पाते आज हम माबाप से जुड़े कुछ कोट्स आपके सामने रख रहे हैं जिन्दगी में दो लोगों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है एक पिता जिसने तुम्हारी जीत के लिए सब कुछ हा रहो और दूसरी माँ जिसको तुमने हर दुख में पुकारा हो एक माँ जितनी ताकत किसी में नहीं होती है जनाब माँ तो वो है जो मौत के मूँ में जाकर औलाद को जनम देती है सन्नाटा छा गया बटवारे के किस्से में जब मा ने पूछा मैं किसके हिस्से में हूँ एक पिता हमेशा नीम के पेड जैसा होता है जिसके पत्ते भले ही कड़वे हों पर वो छाया हमेशा ठंडी देता है आज रोटी के पीछे भागता हूँ तो याद आता है मुझे रोटी खिलाने के लिए मा मेरे पीछे भागती थी पता नहीं कैसे पत्थर की मूर्ती के लिए घर में जगह बना लेते हैं वो लोग जिनके घर में माता पिता के लिए कोई इस्थान नहीं होता ना जाने कितने दुख कमाता है एक पिता उलाद की खुशी खरीदने के लिए फिर भी उसी उलाद के महल में एक कोना नहीं मिलता माबाप को ठैरने के लिए ठंडी रोटी अकसर उनके ही नसीब में होती है जो अपनों के लिए कमाई करके देर से घर लोटते हैं हर कलाकार अपनी कला को अपना ही नाम देता है लेकिन मा जैसा कोई कलाकार इस संसार में नहीं है जो स्वयम बच्चे को जनम दे कर नाम उसके पिता का देती है मा बाप की दवाई की परची अकसर गुम हो जाती है पर लोग वसीहत के कागज बहुत अच्छी तरह संभाल के रखते हैं मजबूर पिता द्वारा कहे गए भावुक शब्द बोज इटो का और बढ़ा दो साहब मेरे बच्चे ने आजे खिलोने की फर्माईश की है किसी ने मा के कंधे पर सर रख के पूछा मा कब तक अपने कंधे पर सोने दोगी मा ने कहा जब तक लोग मुझे अपने कंधे पर ना उठा ले मा और पिता के रोल में बस इतना सा फरक है मा का रोल जीते जी समझ में आता है और पिता का रोल उनके चले जाने के बाद घर में चाहे कितने ही लोग क्यों नहों, अगर मा ना दिखे, तो घर खाली-खाली ही लगता है. दम तोड़ देती है माबाप की ममता, जब बच्चे कहते हैं, कि तुमने किया ही किया है हमारे लिए. मत गुस्सा करना अपनी मापे यारों, वो मा की दुआ ही है, जो तुम्हें हर मुसीबत से बचाती है. मेरी मा आज भी अनपढ ही है, रोटी एक मांगता हूं, वो दो लाकर देती है. मा कभी ये नहीं कहती, कि बेटा मुझे खुश रखना, वो तो बस यही कहती है, कि बेटा तु हमेशा खुश रहना. तो दोस्तों, माता पिता के बुड़े होने पर भी उन्हें भरपूर प्यार दीजिये, क्योंकि जब आप बच्चे थे, तब भी वो आपको बेहिसाब प्यार देते थे. आप एक शब्द भी बोलना नहीं जानते थे, तब भी वो समझ जाते थे कि आप क्या कहना चाते हैं. है ना? तो कोशिश करिए कि आप अपने माबाप को कभी दुख ना दे. दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिये, और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिये, और प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें. फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, अपना कीमती समय देने के लिए सब्सक्राइब याथ.